हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। दोस्तों यदि आप हरियाणा के रहने वाले हैं तो आप सभी को मालूम होगा कि आईटीआई का एडमिशन सबसे लेट जो शुरू हुआ है वो आपका हरियाणा का शुरू हुआ है। लेकिन फाइनली यहाँ पर हरियाणा की तरफ से यहाँ पर नोटिस भेज दिया गया है कि आपका काउंसलिंग कब से और कब तक किया जाएगा। तो सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ इस छोटी सी वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को दोस्तों ध्यान से देखिएगा और जो लोग हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, उनसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख जाएगा सब्सक्राइब वाला, उसको दबा लीजिएगा और बगल में घंटी वाला आइकॉन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लीजिएगा। इससे आपको ही फायदा होगा, हमारी हर एक जानकारी आपके मोबाइल तक पहुंचेगी और उसका आप लाभ उठा पाएंगे। तो चलिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पर नोटिस दिखाता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये आपका शेड्यूल ऑफ आईटीआई एडमिशन 2020 और 2021 का यहाँ पर मेरिट लिस्ट के अंतर्गत फर्स्ट काउंसलिंग राउंड और सेकेंड काउंसलिंग राउंड कब जारी किया जाएगा, सारी जानकारी यहाँ पर दी गई है। उससे पहले दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दे देता हूँ एक छोटी सी जानकारी, जो कि यहाँ पर डेट मेंशन किया गया है और ये हरियाणा की तरफ से ही नोटिस भेजा गया है। आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, 24/9/2020 को ये आपका नोटिस भेजा गया हरियाणा की तरफ से आईटीआई एडमिशन के यहाँ पर अंतर्गत है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ऊपर साफ पे लिखा गया है स्किल डिपार्टमेंट और ये आपका हरियाणा पंचकूला का है, पंचकूला का यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, ये आपका साफ लिखा गया है। बाकी दोस्तों थोड़ा सा आप यहाँ पर नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, सेवा में सभी प्रधानाचार्य, वर्ग अनुदेशक, इंचार्ज, राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान हरियाणा राज्य में। दूसरे नंबर पर लिखा गया सभी प्रधानाचार्य, वर्ग अनुदेशक, इंचार्ज, महिला, राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान हरियाणा राज्य में। थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको 24/9/2020 डेट देखने को मिल जाता है और उसके बाद यहाँ पर साफ लिखा गया है कि किस विषय पर ये आपका नोटिस जारी किया गया है, जिसमें साफ लिखा गया है, आप पढ़ सकते हैं कि राजकीय निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में सत्र 2020 और 2021 का दाखिला कार्यक्रम। और इसमें साफ लिखा गया है उपरोक्त विषय के संदर्भ में, अर्थात ये किस विषय पे है तो इसी विषय पे है। सभी राज्य एवं निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में सत्र 2020 और 21 का दाखिला ऑनलाइन काउंसलिंग के माध्यम से दिनांक 7/9/2020 से प्रारंभ हो चुका है, जिसके लिए आवेदन पत्र दाखिला वेबसाइट dot G O V dot in पर दिनांक 28 नौ 2020 तक ऑनलाइन पूरे भरे जाएंगे। आगे इसमें लिखा गया है, आपको दाखिला कार्यक्रम का पूर्ण विवरण भेजते हुए निर्देश दिए जाते हैं कि दाखिला कार्यक्रम को संस्थान के नोटिस बोर्ड पर प्रदर्शित करें एवं इस बारे में जिले के सभी प्रचार करें। अर्थात ये जो नोटिस भेजा गया सीधे वहाँ पर डीजीटी के द्वारा प्रधानाचार्य को भेजा गया है कि आप एक नोटिस के थ्रू बोर्ड पे चिपकाएं, जाकि सभी जो आईटीआई स्टूडेंट है जो एडमिशन लेने वाले उनके पास ये जानकारी पहुँच पाए और ये इस डेट के अंतर्गत अपना एडमिशन ले पाएँ। बाकी दोस्तों यहाँ पर और भी जानकारी दी गई है, नोडल अधिकारी वेबसाइट के माध्यम से ये आपको जानकारी कराई गई है और यहाँ पर आप डेट भी देख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको कोई भी गलत जानकारी दे रहा है। और यहाँ पर आप साफ देख सकते हैं ये 24 नौ 2020 का ही सहायक निदेशक प्रशिक्षण के अंतर्गत ये आपकी भेजी गई है। कौशल विकास और औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान विभाग हरियाणा की तरफ से नोटिस भेजा गया है, जो कि फाइनली मेरे पास आया तो मैंने सोचा आपको यहाँ पर जानकारी दे दूँ। चलिए दोस्तों मैं आपको बात करता हूँ यहाँ पर I T I जो कि काउंसलिंग के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो I T I आप शेड्यूल ऑफ आईटीआई एडमिशन 2020 और 2021 के अंतर्गत जो यहाँ पर एक्टिविटी हुई है, वहाँ पर जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग का यहाँ पर मेंशन किया गया है वो आपका मेरिट सीट अलॉटमेंट यहाँ पर जो किया जाएगा 1 अक्टूबर को होगा, ठीक है। और online document verification at admitted candidates at ITI level, जो कि यहाँ पर जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा वो आपका छः दिन के अंदर किया जाएगा। मतलब कि फर्स्ट जब काउंसलिंग राउंड होगा तो उस समय आपका यहाँ पर एक से छः तारीख तक होगा, मतलब कि एक अक्टूबर से छः अक्टूबर तक आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का डेट जारी किया गया है। उसके बाद दोस्तों ऑनलाइन डिपॉजिट आप एडमिशन फीस की बात बात करें तो यहाँ पर भी आपको फीस जो यहाँ पर जमा करने की डेट मिली है वो आपका एक अक्टूबर से आठ अक्टूबर के बीच ही मिली है। बाकी यहाँ पर कंफर्मेशन ऑफ सीट अलॉटमेंट के बारे में, मतलब कि आपको जो कंफर्म सीट मिल गई है वहाँ पर आपको जानकारी मिलेगी तीन अक्टूबर से दस अक्टूबर के बीच, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर सेकेंड राउंड काउंसलिंग की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपको समझ में आए समझ लीजिए ये आपका सेकेंड राउंड काउंसलिंग का डेट है। बाकी यहाँ पर लिखा गया है display of vacant seats for second round, तो ये आपका 10 अक्टूबर को जारी किया जाएगा, ठीक है। और इसमें आपका जो यहाँ पर पोर्टल पर रिजन किया जाएगा, कैंडिडेट का जो ओपनिंग पोर्टल किया जाएगा वो आपका 10 अक्टूबर से 12 अक्टूबर के बीच किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों जो यहाँ पर आपको जो सेकेंड merit लिस्ट अलॉटमेंट किया जाएगा वो आपका 14 अक्टूबर को कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का कार्य किया जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मेंशन किया गया है वो आपका यहाँ पर साफ लिखा गया online document verification of admitted candidate at ITI level, अर्थात candidate need not to visit any ITI। मतलब कि यहाँ पर साफ लिखा गया है कि यदि आप यहाँ पर वेरिफिकेशन कराना चाहते हैं, जो सेकेंड यदि आपका जो काउंसलिंग होगा उसमें, तो आपका जो डेट मेंशन किया गया चौदह से सत्रह अक्टूबर किया गया, इसको ध्यान से देखिएगा। और ऑनलाइन जो डिपॉजिट फीस आपका होगा एडमिशन के लिए, उसका जो डेट मेंशन किया गया है सेकेंड काउंसलिंग के अंतर्गत चौदह अक्टूबर से आपका उन्नीस अक्टूबर तक किया गया है, इसको आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद सीट अलॉटमेंट जो आपका किया जाएगा वो आपका सोलह से इक्कीस अक्टूबर के बीच हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर बात करते हैं थर्ड काउंसलिंग राउंड की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका थर्ड है और इसमें आपका लिखा गया जो डिस्प्ले can seat जो होगा वो आपका थर्ड राउंड का 22 अक्टूबर को हो जाएगा। और जो इसमें आपका ओपनिंग पोर्टल होगा, ये आपका जो ऑप्शन होगा ये आपका 22 अक्टूबर से 24 अक्टूबर के बीच यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर साफ मेंशन किया गया है। बाकी दोस्तों जो सेकेंड merit list अलॉटमेंट होगी वो आपका 26 अक्टूबर 2020 को होगी, इसको आप ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर ऑनलाइन जो डॉक्यूमेंट है थर्ड राउंड काउंसलिंग के अंतर्गत जो आपका किया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, वो आपका 26 अक्टूबर से 29 अक्टूबर के बीच किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर थर्ड राउंड काउंसलिंग का जो डिपॉजिट फीस किया जाएगा वो आपका 26 से अक्टूबर से 31 अक्टूबर के बीच किया जाएगा। तो इस तरह आप इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी दोस्तों जो आपका सीट अलॉटमेंट होगा थर्ड राउंड का वो आपका 28 नवंबर से एक सॉरी अट्ठाईस अक्टूबर से एक नवंबर तक होगा, इसको आप ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों इस तरह कुछ यहाँ पर जानकारी निकल के आ रही थी यहाँ पर हरियाणा की तरफ से जो मेरे पास आई, तो मैंने सोचा आपके बा, इसके बारे में जानकारी आपको पहुँचा दूँ। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि आईटीआई के हैं और हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े हुए हैं। तो यदि आप हरियाणा के रहने वाले हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ताकि हरियाणा की तरफ से कोई भी वैकेंसी भी आती है या कोई भी जॉब आती है तो उसकी भी जानकारी मैं आपको दूँ और उसका आप लाभ उठा पाएँ। और हरियाणा की तरफ से ये जो नोटिस निकल के आ रही है, यदि इस नोटिस को आप अपने पास रखना चाहते हैं या डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इस तरह की कोई भी नोटिस आती है किसी भी आईटीआई संस्थान से, यदि उसे आप पाना चाहते हैं तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, हमारा टेलीग्राम ग्रुप का और व्हाट्सअप ग्रुप का। आप वहां से भी ज्वाइन हो जाइए और वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। ऐसी बहुत सारी नोटिस यहां पर निकल के आती है जो कि बहुत सारे छात्र ऐसे भी हैं जो यहाँ पर नहीं पा पाते हैं और सही जानकारी नहीं पा पाते हैं, तो उनके लिए मैं यहाँ पर कर रहा हूँ क्योंकि वो छात्र पाएँ ये नोटिस और यहाँ पर देख पाएँ और जिनको भी शेयर करना है शेयर कर सके। वैसे यहाँ पर आप वीडियो भी शेयर कर सकते हैं, आपके ऊपर है, और हर एक स्टूडेंट तक ये जानकारी पहुँचा सकते हैं। तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि हर एक स्टूडेंट तक ऐसी जानकारी पहुँचाए। बाकी दोस्तों यहाँ पर जो आपका एडमिशन का जो प्रोसेस है, जैसे कि आप सभी को मालूम है कि haryana ITI का जो एडमिशन शुरू हुआ था उसके अंतर्गत चलें तो यहाँ पर हरियाणा की तरफ से बहुत ही अच्छी बात है, बहुत जल्दी यहाँ पर आपका एडमिशन का जो प्रोसेस है उसका यहाँ पर आपका नोटिस भेज दिया गया कि कब से आपका काउंसलिंग किया जाएगा और कब आपका फर्स्ट काउंसलिंग राउंड किया जाएगा, उसके बाद यहाँ पर सेकंड भी कब किया जाएगा और थर्ड कब किया जाएगा। मतलब कि सारी जानकारी यहाँ पर डिटेल्स में आपको क्रम से दे दी गई है। लेकिन अदर स्टेट की बात करें तो वहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट हैं उनको समझ भी नहीं आता, लेकिन यहाँ पर साफ आपको मेंशन कर दिया है। अर्थात यहाँ से आप देखेंगे तो ये आपका फर्स्ट यहाँ पर फर्स्ट के लिए कर दिया गया है और यहाँ पर थोड़ा सा आप नीचे आ जाएंगे तो सेकेंड काउंसलिंग के लिए यहाँ पर इतने में कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका सेकेंड में कर दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर नीचे आपको थर्ड में कर दिया गया, मतलब कि यहाँ पर बहुत ही आसान शब्दों में आपको कर दिया गया ताकि कोई भी स्टूडेंट को यहाँ पर आ, ऐसा ना लगे कि हमको जानकारी ही न मिले, मतलब कि यहाँ पर विधिवत आपको समझा कर भेज दिया गया है। बाकी दोस्तों ये थी एक छोटी सी जानकारी, उम्मीद है आपको पसंद आएगी। इस तरह की जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि हर एक स्टूडेंट तक ऐसी जानकारी पहुँच।